स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। प्लम्बर ट्रेड थ्योरी की क्लासेस यहाँ हम आगे फिर से कंटिन्यू करेंगे। प्लेलिस्ट में आप सभी ने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। प्लम्बर थ्योरी की हम आठ पार्ट यहाँ पे कर चुके थे एंड आगे के पार्ट्स अब आपके रेगुलर बेसिस पे आपको मिलेंगे और प्लेलिस्ट में ऐड होते जाएंगे, तो आप लोग वहाँ से प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। जो भी प्लम्बर ट्रेड से आप तैयारी कर रहे हैं एग्जामिनेशन की स्पेशली, तो ये बहुत बेहतरीन आपके सभी NIMI के क्वेश्चन हैं जो कि आपके ऑनलाइन परीक्षा में पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो सारे क्वेश्चंस करेंगे पार्ट बाई पार्ट, अप्रॉक्स 20 से 22 पार्ट में कंप्लीट आपकी प्लम्बर थ्योरी हम यहाँ पे करवाने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप प्लम्बर थ्योरी के साथ साथ अपना employability skills, workshop calculation science and drawing की पढ़ाई करना चाहते हैं, उनकी भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमने उनकी प्लेलिस्ट की लिंक भी दी है, वहां से आप जाके उसकी भी तैयारी कर सकते हैं। एग्जाम से पहले आपको मैराथन क्लासेस भी मिल जाएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और ऐसी सभी अपडेट इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ के लिए आप जुड़ सकते हैं tech study ITI Telegram channel पे। तो यहाँ पे 200 क्वेश्चन तक हम लोग पार्ट 8 में कर चुके थे। एक पार्ट में 25 क्वेश्चन यहाँ पे करेंगे हमेशा एंड बीच में कुछ क्वेश्चन हम आपसे भी पुटअप करेंगे जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। साथ ही साथ आप ये भी बताइएगा आपको और किस तरह की क्लासेस चाहिए, उसका भी हम आपके लिए अरेंजमेंट जरूर करवाएंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 201 है, आप देखिए, Which gas is used to heat the torches in gas heated operated type building। यहाँ कह रहा है गैस हीट संचालित टाइप बिल्डिंग, जो gas heated operated type welding होती है उसमें टॉर्च को गर्म करने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? ब्यूटेन, एसिटिलीन, मेथिलीन या एथिलीन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, उसमें हम ब्यूटेन गैस का यूज करते हैं। ठीक है, ये आपकी होती है गैस हीटेड टॉर्च टाइप की वेल्डिंग। ठीक है, एक हॉट एयर गन होती है बेसिकली। तो इसमें ब्यूटेन गैस जो होती है वो जाती है इसकी जो टॉर्च होती है उसको क्या करने के लिए, हीट करने के लिए। ठीक है, राइट आंसर हो गया आपका option number A, butane. Next है यहाँ पे question, what the name of the part marked as X in gas heated operated type welding. देखिए उसी से रिलेटेड फिर से क्वेश्चन है, ये गैस हीटेड टाइप वेल्डिंग है। ठीक है, इसमें कह रहा है कि एक्स के रूप में चिन्हित भाग कौन सा है। ये heat exchanger coil, gas supply, fuel heating gas inlet या हॉट गैस नोजल। तो यहाँ पे आपका ना जो पीडीएफ है उसमें आपको आंसर थोड़ा सा गलत मिलेगा। ठीक है, फिलहाल ये क्या है आपका हॉट गैस नोजल है यहाँ पे, उसमें आपको इसका आंसर कुछ और मिल जाता है। तो यहाँ पे क्लियर है। ठीक है, ये क्या है आपकी हॉट गैस नोजल है। इसके जो आपका वो क्वेश्चन उसमें शायद आपको मिल जाएगा पीडीएफ में फ्यूल हीटिंग गैस इनलेट है, तो फ्यूल हीटिंग गैस इनलेट नहीं है, फ्यूल हीटिंग गैस इनलेट जो होता है आपका इस साइड से रहता है। ठीक, ये क्या है आपका हॉट गैस नोजल है आपका यहाँ पे, तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे सही होगा। ठीक है, इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, what the temperature range of heating tools used in plastic welding process. यहाँ पे प्लास्टिक वेल्डिंग प्रोसेस की आ, बात की जा रही है। जो प्लास्टिक पाइप्स होते हैं आपके, उनका जो आप वेल्डिंग करते हैं उस प्रक्रिया में जो आपका टेम्परेचर रेंज रखा जाता है वो क्या रखा जाता है, मतलब हम किस टेम्परेचर रेंज में जो है प्लास्टिक वेल्डिंग प्रोसेस ऑपरेट करते हैं। जैसे जो आपका मेटेलिक वेल्डिंग होता है, जैसे आयरन वगैरह जो आप करते हैं, कास्ट कास्ट आयरन हो गया, माइल्ड स्टील हो गया, उन्हें हम 1500, 2000, 3000 तक पे भी वेल्डिंग करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनका मेल्टिंग टेम्परेचर ज़्यादा होता है। लेकिन जो प्लास्टिक होते हैं उनका तो मेल्टिंग टेम्परेचर कम है, तो उनका हम जो वेल्डिंग रेंज रखते हैं वो रखते हैं 200 से 370 डिग्री सेल्सियस। कितना रखेंगे? 200 से 370 degree Celsius. Option number B आपका यहाँ पे सही रहेगा। देखिए यहाँ वेल्डिंग प्रोसेस में अगर आप देखें, ये प्लास्टिक वेल्डिंग प्रोसेस अलग अलग उपकरण से जो आप करते हैं, इसमें सब में अगर आप देखें, ठीक है, तो आपको क्या दिखेगा, जो आपका हार्ड पीवीसी है 220 से 300, थोड़ा आपको कहीं अलग मिल जाएगा थोड़ा सा, बाकी आप जनरली देखेंगे जहां इसको आप छोड़ दीजिए 600, बाकी सब में आपको रेंज क्या मिलेगा, हाई पेलोन एंड इनको छोड़ के आपको लगभग वही मिल जाएगा, कौन सा, 200 से 370 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो यही आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question, what is the name of part marked as X in gas heated operated type welding. अब यहाँ ये क्या है, इसको हम लोग अभी पीछे बात किए थे, ये आपका हीट एक्सचेंजर कॉइल है। क्या है? हीट एक्सचेंजर कॉइल है। इसमें आप नाम देख सकते हैं, हीट एक्सचेंजर कॉइल है। ये हॉट गैस नोजल है, ये इंसुलेटेड बॉडी है, ठीक है, ये आपका हीटिंग एलिमेंट है जो यहाँ पे लगा हुआ है, एंड ये पीछे आपका क्या है, हीट कंडक्टिंग कॉइल है, और ये आपका फ्यूल हीटिंग गैस इनलेट है, जो पहला वाला फ्यूल हीटिंग गैस इनलेट है एंड दूसरा हीट कंडक्टिंग गैस है, ठीक। तो ये आपका पार्ट यहाँ पे सारा क्लियर हो गया। तो एक्स वाला पार्ट क्या हो गया आपका, heat exchanger coil. Next question है, which time parameter for joint to get cooled and free from physical stress in polyfusion welding. यहां कहा जा रहा है जो पॉलीफ्यूजन वेल्डिंग होती है उसमें फिजिकल स्ट्रेस, जो फिजिकल तनाव से मुक्त और ठंडा होने के लिए जॉइंट के लिए कौन सा फ्री टाइम पैरामीटर है, ठीक है, क्या है, कौन सा टाइम पैरामीटर इसमें हम उसको यूज करते हैं फ्री फ्रॉम। थोड़ा हिंदी आपका ना यहाँ गलत हो सकता है, हिंदी कई बार टाइपिंग में मिस्टेक है। तो यहाँ पे बेसिकली कह रहा है जब भी हम यहाँ पे, ठीक है, किसी जॉइंट को ठंडा होने के लिए और उसका क्या करें, उसको फिजिकल स्ट्रेस उसको फ्री यानी मुक्त करने के लिए पॉलीफ्यूजन वेल्डिंग में जो टाइम पैरामीटर होता है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं हार्डनिंग टाइम। क्या कहते हैं? हार्डनिंग टाइम। जब उसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, साथ में उसकी फिजिकल स्ट्रेस रिमूव करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, हार्डनिंग टाइम। किसमें? पॉलीफ्यूजन वेल्डिंग में, ठीक है। यहां आप देख सकते हैं ये आपका प्रिपरेशन होता है वेल्डिंग का, इसको हम क्या कहते हैं, वेल्डिंग का हम यहाँ प्रिपरेशन कर रहे हैं। ये आपकी प्री हीटिंग होती है, इसका ये प्री हीटिंग हो गया यहाँ पे। इसके बाद आपका ये जॉइंट एंड कूलिंग, इसके ऊपर पाइप आप प्रेस कर दिए क्योंकि ये दोनों आपस में हीट हो चुके हैं। अब ये क्या करेंगे, आपस में फ्यूज होके मिल जाएंगे और जॉइंट बन जाएगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हार्डनिंग टाइम। इसी को हम टाइम पैरामीटर यहाँ पे जो है कंसीडर करते हैं, किसमें, पॉलीफ्यूजन वेल्डिंग में।
अगला क्वेश्चन है, which fitting is used to connect one length to another for continuation of the PVC pipe। अब देखिए यहाँ कहा जा रहा है कि एक पीवीसी पाइप है और एक ये पीवीसी पाइप है, क्योंकि आपको पता है पीवीसी पाइप की एक लिमिट होती है, उसी लेंथ में आप उसको मार्केट से ले सकते हैं। बहुत लंबा उसे नहीं बनाया जा सकता कि पता लगे जितना लंबा उतना लंबा अगर आप बनाएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कत होगी। तो एक लेंथ आती है 10 फीट 12 फीट जो भी 20 फीट की है, तो उसमें क्या है कि अगर आपको 20 फीट की यहाँ 40 फीट बनाना है तो आप क्या करेंगे, एक लेंथ से दूसरी लेंथ को जोड़ने के लिए क्या यूज करेंगे, यहाँ पे सॉकेट यूज करेंगे। ठीक है, तो वही यहाँ पूछ रहा है पीवीसी पाइप की कंटिन्यूटी को बनाने के लिए एक लंबाई को दूसरे से जोड़ने के लिए किस फिटिंग का यूज करेंगे, तो वहां पे हम सॉकेट का यूज करेंगे। टी कहां पे यूज करेंगे, जहां इस तरह से जा रहा है हमको कोई ब्रांच निकालना है। रिड्यूसर कहां यूज करेंगे, जहां बड़ी साइज की पाइप से हमें छोटी या छोटी सी बड़े में ले जाना है, वहां पे हम रिड्यूसर यूज करते हैं। एल्बो कहां यूज करते हैं, जहां आपको बेंड 90 डिग्री पे पाइप को मोड़ना हो, वहां पे हम क्या यूज करेंगे, एल्बो यूज करेंगे। तो अलग अलग फिटिंग यहाँ आप देख सकते हैं। ये आपका क्या है, सॉकेट है, ये टी है, ठीक है, यहाँ पे एल्बो है, ये प्लग है आपके, ठीक है, कैप मिल जाएगा आपको, रिड्यूसर मिल जाएगा, बॉल वॉल मिल जाएगा, ठीक, तो ये सारी यूनियन मिल जाएगा। तो ये सब फिटिंग्स हैं, इनके अलग अलग यहाँ पे काम होते हैं। नेक्स्ट है question, what the name of PVC joint. इस पीवीसी जॉइंट का नाम क्या है। अब देख के ही आपको क्या लग रहा है, अगर यहां से पानी आ रहा हो, अगला कहां जाएगा, यहां, यानी पानी कितने डिग्री पे घूम गया, 90 डिग्री पे। तो ये क्या होगा आपका, ये है हमारा यूनियन एल्बो। क्या है, यूनियन है तो एल्बो शेप में, लेकिन ये क्या है आपका, यूनियन एल्बो है। अगर सिर्फ ऐसा होता, ये आपको अरेंजमेंट ना मिलता यहाँ पे, तो ये आपका नॉर्मल एल्बो होता। तो ये क्या हो गया हमारा, यूनियन एल्बो, ठीक है। नेक्स्ट है question, which has an exterior pipe thread end and used for fitting in the socket। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि इसमें एक बाहरी पाइप थ्रेड बना होता है और सॉकेट में फिटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान दीजिए, एक्सटीरियर पाइप थ्रेड किसमें होता है आपका, प्लग में। किसमें होता है, प्लग में, ठीक। प्लग में क्या होगा, एक्सटीरियर पाइप थ्रेड, मतलब उसमें बाहर चूड़ियां कटी होंगी। जैसे इस तरह से आपका प्लग है मान लीजिए, तो इसमें बाहर चूड़ी कटी होगी। आप इसको किसमें टाइट करेंगे, अब ऐसी चीज में टाइट होगा जिसमें अंदर चूड़ी कटी हो, तो इसे कहते हैं प्लग। एक होता है आपका कैप। कैप में हमेशा क्या होगा, कैप में हमेशा आपकी अंदर चूड़ी कटी होगी, तो वो किस पे फिट होगा, वो ऐसी चीज पे फिट होगा जिसमें बाहर चूड़ी कटी हो। कैप का एग्जांपल आप बॉटल की कैप से ले सकते हैं, उसमें अंदर चूड़ी कटी होती है और आप उसे क्या करते हैं, बॉटल के ऊपर टाइट करते हैं, बॉटल में बाहर चूड़ी कटी होती है। प्लग का एग्जांपल आप ले सकते हैं, जैसे आपने कोई कनेक्शन किया पाइप में, वहां पे मान लीजिए आपको अभी टैप नहीं लगाना, आपके पास टैप नहीं है, तो आप लाइन को प्लग करते हैं, क्योंकि वहां पे आपने ऑलरेडी ब्रास एल्बो या ब्रास का कुछ टी दिया हुआ है, तो उसमें आप लोग क्या लगाते हैं, प्लग लगाते हैं जिसमें बाहर चूड़ी कटी होती है, ठीक है। यहाँ हम आपको दिखा भी देंगे, ये क्या है आपका प्लग है, इसमें बाहर चूड़ी कटी हुई है, ठीक। ये क्या है आपका कैप है, इसमें अंदर चूड़ी कटी हुई है, इसे क्या बोलेंगे, कैप, इसे क्या बोलेंगे, प्लग। ध्यान रखिएगा हमेशा।
नेक्स्ट है question, what the name of joint. इस जॉइंट का नाम क्या है? अब ये जॉइंट आप देखिए यहाँ पे क्या है, ठीक, यहाँ देखिए ये पाइप यहाँ से पानी सीधा जा रहा था, ठीक है, यानी एक्सिस ये था, बट अभी एक्सिस ये हो गया आपका, पानी यहाँ से जा रहा था, हमने पानी के एक्सिस को ही बदल दिया, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑफसेट कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑफसेट। पानी यहाँ से जा रहा हो, आप यहीं पे ले जा रहे हो, यानी उसका सेंटर ना बदले तो उसे हम ऑफसेट नहीं, वो होगा कंसेंट्रिक, ठीक है। अगर ऐसा हो गया आपका तो इसे हम ऑफसेट कहते हैं, मतलब सेंटर हमने क्या किया, चेंज कर दिया, तो ये हो गया आपका क्या, ऑफसेट। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम, आईटीआई के एग्जाम में तो हमेशा ही कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है question, what the name of joint that has thread on both side of the central piece. यहां कह रहा है जॉइंट का नाम क्या है जिसमें सेंट्रल पीस के दोनों तरफ थ्रेड हैं, धागे मत पड़िएगा, थ्रेड यानी चूड़ी है, सेंट्रल पीस के दोनों तरफ, इधर भी आपको चूड़ी मिल जाएगी, ठीक है, इधर भी आपको चूड़ी मिल जाएगी, तो क्या होगा आपका, इसे हम लोग कहते हैं डबल निप्पल। क्या कहते हैं, डबल निप्पल। कई बार कहीं पे आप कोई टैप लगा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, जो लेंथ होता है उसको बढ़ाने के लिए जनरली निप्पल का प्रयोग किया जाता है। ये इस तरह से कुछ आपको दिख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how much gap is allowed from the end of pipe after 15 degree chamfering in ring seal joint. एक रिंग सील जॉइंट है जिसमें 15 डिग्री चैम्फरिंग के बाद पाइप के एंड टू एंड जो अंतर है, डिफरेंस अलाउ है, कितना हम गैप उसमें छोड़ेंगे, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 10 एम एम का गैप हम छोड़ते हैं, कितना, 10 एम एम का गैप कम से कम हम इसमें छोड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उसी से रिलेटेड थोड़ा सा है यहाँ पे भी, what the name of part marked as X in PVC flange joint. ये आपका एक फ्लेंज जॉइंट है, पीवीसी फ्लेंज जॉइंट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। फ्लेंज जॉइंट क्या होता है, जैसे यहाँ पे आप देखिए ये फ्लेंज लगी है, दोनों तरफ फ्लेंज लगी हुई है पाइप के ऊपर, एंड इसमें ये आपका क्या होता है, नट बोल्ट होता है, जिससे हम क्या करते हैं, इसको टाइट कर देते हैं। फ्लेंज जॉइंट के बीच में आपको यहाँ पे सीलिंग के लिए गैस्केट या कोई ना कोई मेम्ब्रेन आपको देना पड़ता है। तो इसी एक्स पार्ट को पूछ रहा है क्या है, तो ये क्या है आपका, ये आपका रबर गैस्केट है, क्योंकि अगर इसमें हम गैस्केट नहीं देंगे तो ये क्या है, तो मेटेलिक है या प्लास्टिक है, इनमें आपस में जो कॉन्टैक्ट होगा लीक प्रूफ नहीं होगा, यहाँ से फिर आपको लीकेज मिलेगा। जब यहाँ हम गैस्केट यूज़ कर लेते हैं तो वो क्या होता है, यहाँ प्रॉपर सीलिंग हो जाती है, फिर आपको लीकेज यहाँ से नहीं होता है। तो ये क्या है आपका, रबर गैस्केट है, ठीक है, रबर गैस्केट। यहाँ हम आपको दिखा भी दें, ये देखिए ये आपका क्या है, फ्लेंज है, ये आपकी स्लीव्स हैं, ये आपके नट बोल्ट हैं जो इसमें टाइट होंगे एक एक होल में, ये आपका रबर गैस्केट है, ये भी आपका फ्लेंज, ये दोनों फ्लेंज आपस में टाइट हो जाएंगे, ठीक है। ये हो गया आपका फ्लेंज जॉइंट जिसमें एक्स पार्ट क्या है, रबर गैस्केट।
नेक्स्ट है question, what the size of trench width for PVC pipe. Trench वो होता है जो खाई, जिसमें आप पीवीसी पाइप अगर बिछा रहे हो तो उसमें जो ट्रेंच होगी, जो खाई होगी, उसकी चौड़ाई हम कितनी रखेंगे। तो ध्यान दीजिए, हमेशा पीवीसी पाइप के केस में जो ट्रेंच की चौड़ाई रखते हैं वो रखते हैं ओडी ऑफ पाइप। ओडी मतलब होता है आउटर डाया। जैसे मान लीजिए ये पाइप है, अब इसका आउटर डाया मान लीजिए आप 20 सेंटीमीटर है, एक एग्जाम्पल के लिए कितना है, 20 सेंटीमीटर। आउटर डाया 20 सेंटीमीटर है प्लस 30 सेंटीमीटर, तो यानी पाइप का ओडी प्लस 30 सेंटीमीटर, नहीं 20 सेंटीमीटर मान लीजिए हो गया, प्लस 30 इसमें कर दो, 50 सेंटीमीटर का हम क्या करेंगे, ट्रेंच यहाँ पे रखेंगे, जो खाई खोदेंगे उसको हम यहाँ पे रखेंगे। ठीक है, ये इस तरह से कुछ आप देख सकते हैं, पाइप जैसे बिछाई गई, ये आपका पाइप का ओडी है, ये आपका ट्रेंच होता है। इसे हम क्या कहते हैं, ट्रेंच कहते हैं, जिसको ऊपर से ट्रेंच फिल भी किया जाता है। इसका भी यहाँ पे बहुत बड़ा रोल होता है कि नीचे आपको किस तरह की मिट्टी रखनी, क्या रखना है, ऊपर क्या आपको करना है, जिससे आपका पाइप लंबे समय तक चल सके। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which is the material on trenches for PVC pipes are laid over it. देखिए आ ही गया क्वेश्चन, पीवीसी पाइप के लिए खाइयों पर कौन सी सामग्री रखी जानी चाहिए, मतलब किसके ऊपर आप उसको बिछा रहे हैं जिससे पाइप डैमेज भी ना हो। सैंड, क्ले यानी चिकनी मिट्टी, सीमेंट या जेली। तो यहाँ क्या रखेंगे हम, सैंड रखेंगे, बालू रखेंगे, बालू आसानी से सेट भी हो जाएगा, ठीक है, एंड आपका पाइप भी डैमेज नहीं होगा उसमें। नेक्स्ट है question, which type of joint is suitable for joining large size PVC pipes with valve. अब यहाँ कह रहा है वाल्व के साथ बड़े आकार के पीवीसी पाइप को अगर जोड़ना हो तो किस प्रकार का जॉइंट उपयुक्त होगा, flare joint, flanged joint, brazed joint या कंप्रेशन जॉइंट। ध्यान दीजिए जहां भी बड़ा साइज आएगा पाइप का वहां सबसे जो बेस्ट पड़ेगा आपका पड़ेगा फ्लेंज जॉइंट। ठीक है, यही सफल होगा एंड इसको खोलना और बांधना भी आसान रहता है बाकी जॉइंट की अपेक्षा। तो ये आपका फ्लेंज जॉइंट, देखिए जब बड़े बड़े साइज के पाइप होंगे आपके बड़े डाया के, तो इस तरह का फ्लेंज जॉइंट आपको वहां पे बनाना चाहिए रबर गैस्केट के साथ। अगला क्वेश्चन है, state the two advantage advantage of PVC pipe. अब पीवीसी पाइप के आपके यहाँ पे दो फायदे बताने हैं, तो दो फायदे तो हम यहाँ बता ही दे रहे हैं, कोई तीसरा फायदा आपको बताना होगा। ठीक है, दो फायदे हम बता रहे हैं पीवीसी पाइप के, एक फायदा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो पहला यहाँ कह रहा है ड्यूरेबल एंड कोरोजन फ्री, यानी टिकाऊ है और जंग मुक्त, यानी जंग नहीं लगता उस पर। नेक्स्ट है लाइट वेट एंड इकोनॉमिकल, हल्के हैं वजन में और किफ़ायती भी हैं। अगला है light weight and corrosion free, हल्के भी हैं साथ में जंग नहीं लगेगा। नेक्स्ट है ड्यूरेबल है और इकोनॉमिकल, यानी ड्यूरेबल भी है और किफ़ायती है। तो ध्यान दीजिए यहाँ राइट आंसर क्या है, दो फायदे क्या है उसके, लाइट वेट बहुत हल्का होता है, कोई भी उठा सकता है, and corrosion free. Corrosion free मतलब क्या है कि उस पर जंग, क्योंकि लोहे के पाइप होगा, कोई और पाइप, जीआई पाइप, उन पर जंग लगेंगे, बट पीवीसी पाइप में क्या होगा, कोई जंग नहीं लगेगा। ठीक है, किसी चीज़ से रिएक्शन ऐसा नहीं करेगा ऑक्सीजन या हवा से उस पर जंग लगे। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number C, light weight and corrosion free. एक फायदा कोई आप लोग बताइएगा कि और क्या फायदा पीवीसी पाइप का है।
ये पीवीसी पाइप आप सबने देखा ही होगा। अगला क्वेश्चन है, which polymer used for cable coating. जो केबल होती है उनकी कोटिंग में किस पॉलीमर का उपयोग किया जाता है? पॉलीप्रोपिलीन का, लो डेंसिटी पॉलीएथिलीन का, हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन का या पॉलीविनाइल क्लोराइड का। राइट आंसर है आपका पीवीसी, उसे हम कहते ही यही है पीवीसी यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड। आपने केबल्स देखी होंगी, उनके ऊपर जो कोटिंग रहती है वो किसकी होती है? पॉलीविनाइल क्लोराइड की। या आपने तार भी देखा होगा, उसके ऊपर भी पीवीसी की एक लेयर चढ़ी होती है। अगला क्वेश्चन है, which process used for PVC welding in the absence of electrical power supply. यहां कह रहा है कि अगर आप पीवीसी पाइप की वेल्डिंग कर रहे हो, ठीक है, और इलेक्ट्रिकल पावर सप्लाई ना हो तो आप किस प्रक्रिया का यूज करेंगे? हीटेड टूल वेल्डिंग का, हॉट गैस वेल्डिंग का, आर्क वेल्डिंग का या स्पॉट वेल्डिंग का। देखिए स्पॉट वेल्डिंग, आर्क वेल्डिंग दोनों किससे चलती हैं? इलेक्ट्रिसिटी से। हीटेड टूल ये भी नहीं कर पाएंगे, क्या कर पाएंगे यहाँ पे हम? हॉट गैस वेल्डिंग, क्योंकि जो गैस है उसे हम जला के ऑक्सीजन के साथ हीट प्रोड्यूस कर सकते हैं और उससे वेल्डिंग कर सकते हैं बिना इलेक्ट्रिसिटी के, ठीक है। तो हॉट गैस वेल्डिंग आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, which chemical solvent is used to remove grease in solvent cement joints of PVC. यहां कह रहा है जो पीवीसी का आपका सॉल्वेंट सीमेंट जॉइंट होता है उससे ग्रीस जो निकाली जा, ग्रीस अगर उस पर लगी हो, ठीक है, तो उसे आप कैसे रिमूव करेंगे? सल्फ्यूरिक एसिड से, नाइट्रिक एसिड से, मेथिलीन क्लोराइड से या हाइड्रोजन क्लोराइड से। तो किससे करेंगे हम लोग? उसको हम करेंगे मेथिलीन क्लोराइड से। किससे करेंगे? मेथिलीन या मिथाइलिन क्लोराइड से उसको हम साफ करेंगे, रिमूव करेंगे। अगला क्वेश्चन है, what is done prior to fixing the PVC pipe on wall with wooden plugs and clamps. यहां कह रहा है लकड़ी के प्लग और क्लैंप के साथ अगर दीवार पे पीवीसी पाइप को फिट करने से पहले हमें क्या करना चाहिए या क्या किया जाता है? चेक फॉर प्रॉपर साइज यानी सही आकार का जांच करें, clean the pipes internally, pipe को अंदर से साफ करें। अगला है अलाइन द पाइप, अगला है चेक द एसेसरी. तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है अलाइन द पाइप. आपको पाइप को सबसे पहले क्या करना है? अलाइन करना है, संरेखित करना है, ऐसा नहीं आपका टेढ़ा तिरछा लग जाए वो, ठीक है। नेक्स्ट है, which meter use to measure the colour of water. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी, आईटीआई एग्जाम के लिए भी। कौन सा मीटर पानी के रंग को मापने के लिए यूज करते हैं? थर्मामीटर तो आपका टेम्परेचर यानी तापमान नापेगा, टिंटोमीटर, मोनोमीटर या हाइड्रोमीटर। तो जो टिंटोमीटर है आपका ये होता है कलर मेजरमेंट के लिए। कुछ इस तरह से टिंटोमीटर आपको दिखता है जिससे आप पानी के कलर को बता सकते हैं कि पानी का कलर क्या है, ठीक है। मोनोमीटर आप प्रेशर वगैरह नापते हैं। अगला है आपका, what is the desirable temperature of potable wire. पीने के पानी का, पोर्टेबल मतलब पीने के पानी का जो वांछनीय तापमान है वो क्या होना चाहिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। डिजायरेबल टेम्परेचर जो पानी हम पीते हैं उसका होना चाहिए 10 डिग्री सेल्सियस। कितना होना चाहिए? 10 डिग्री सेल्सियस। हमें बहुत ठंडा पानी भी नहीं पीना चाहिए एंड बहुत गर्म पानी भी नहीं। ये डिजायरेबल टेम्परेचर है जो आपके शरीर के लिए सूट करेगा।
223 नंबर क्वेश्चन है, what the colour of pure water, शुद्ध पानी का रंग क्या होता है? व्हाइट, ब्लू, ग्रीन या कलरलेस। तो पानी का हम लोगों ने बार बार पढ़ा है कि पानी ये क्या होता है, रंगहीन, यानी कोई कलर नहीं होता है, स्मेललेस, कोई स्मेल नहीं होती है उसकी, ठीक है। ये क्या है, यौगिक है। पानी क्या होता है, एक यौगिक होता है, ठीक है। तो प्योर वाटर का कलर क्या होगा, कलरलेस। ऐसा मत सफेद नीला ग्रीन मत लिख दीजिएगा, नीला तो इसलिए दिखता है, ठीक है, क्योंकि अंतरिक्ष से हम देखते हैं पानी का कलर नीला दिखता है। क्यों दिखता है आप लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है 224 number, what the natural colour of zeolite. Zeolite ये पानी को शुद्ध करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, तो जियोलाइट का जो नेचुरल कलर है वो क्या है, रेड है, ग्रीन है, ब्लू है या येलो है। तो जियोलाइट का नेचुरल कलर होता है आपका ग्रीन कलर का होता है। किस कलर का होता है, ग्रीन कलर का होता है। Next question, what the name of arrangement in water supply system, पानी की आपूर्ति प्रणाली में इस व्यवस्था का नाम क्या है। देखिए आपूर्ति प्रणाली, यहाँ पानी है, ठीक है, ये आपने बनाया एंड यहाँ से आपको सप्लाई हो रही है, तो इसे हम लोग बोलते हैं ग्रेविटी सिस्टम। यहाँ कोई पंप नहीं लगा है, पानी ऑटोमेटिकली ऊपर है ना, तो ऊपर से नीचे आ रहा है, तो आप बस अरेंजमेंट कर दीजिए, पानी आपको ग्रेविटी के थ्रू ही यहाँ पे सप्लाई में मिलता रहेगा। इसको बोलते हैं ग्रेविटी सिस्टम या गुरुत्वाकर्षण प्रणाली। पंप जहाँ लगे होते हैं उसको पंपिंग सिस्टम बोलते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए पंप है, यहाँ टंकी है, यहाँ से आपने पंप करके पानी पहुंचा दिया, फिर आपको सप्लाई मिल रही है, इसे क्या बोलते हैं, पंपिंग सिस्टम बोल देंगे इसको, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, ग्रेविटी सिस्टम। तो ये थे आपके टोटल 25 क्वेश्चन पार्ट नंबर 8 में। इसके अलग अलग पार्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरह से ग्रेविटी सिस्टम वर्क करता है, ठीक है। ये हो गया आपका कंप्लीट यहाँ पे 25 क्वेश्चंस। एंड कैसा लगा आपको क्लास कमेंट करके बताइएगा। अगली अगली क्लास आपको जो पार्ट नंबर 10 है अब डेली बेसिस पे मिलेगी, तो आप लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा, उनको भी इन्वाइट कीजिएगा साथ में जुड़ने के लिए। लाइक और शेयर आपने किया होगा, नहीं किया तो कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.